Hello viewers, welcome back आपके चैनल पे divine bubble with me your tarot reader Sushmita. आज हम एक बहुत ही डिफरेंट वीडियो करने वाले हैं जिसकी ज़रूरत मेरे व्यूअर्स को पड़ती है। हम यहाँ क्या करते हैं, we do tarot readings for you and हम प्रॉब्लम्स में डीप डाइव करते हैं, पिक अ कार्ड रीडिंग्स करते हैं, मंथली फोरकास्ट करते हैं हर एक ज़ोडिएक के लिए। उसके बाद हम अलग अलग जैसे कहते हैं ना, आपके लाइफ के जो सेक्टर्स हैं, अलग अलग जो एरियाज़ हैं, जैसे कि करियर हो गया, आपका फाइनेंस हो गया, आपका रिलेशनशिप हो गया, एजुकेशन हो गया, या फिर आप बाहर पढ़ने जाना चाहते हैं, बाहर नौकरी ढूंढना चाहते हैं, कब आपकी शादी होगी, इस तरीके के जो है सवाल आप लोगों के रहते हैं। एंड जब इन चीज़ों में आप ट्रांजिशन कर रहे होते हैं, जब आप अपनी मंजिल तक पहुंच रहे होते हैं, रास्ते में ही होते हैं, एट टाइम्स क्या होता है ना, हमारी self esteem बहुत इम्पैक्ट हो जाती है। जो आपका self-confidence है, खुद में जो विश्वास है, वो बहुत इम्पैक्ट हो जाता है। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि self-esteem जब आपकी इफेक्ट होने लगे, जब हिलने लगे, वो क्या साइंस हैं और आप इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। आपके साथ मैं 5 पॉइंट्स शेयर करने वाली हूँ, 5 टिप्स फ्रॉम मी सुष्मिता, ताकि आपको मिल सके आइडिया कि आपको इन चीज़ों को कैसे टैकल करना है। ये टाइमलेस वीडियो है, ये आपके लिए गाइडेंस वीडियो है, ये हमारे दिल से आपके दिल तक, आप सुनिए, इसका फ़ायदा उठाइए, आपकी हेल्प करने के लिए ही हम लोग यहाँ पर हैं। ओके, सबसे पहली चीज़ जब आप नोटिस करेंगे अपने अंदर, जब किसी भी गोल की तरफ आप आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ फोकस करना चाहते हैं, मान लीजिए किसी एग्ज़ाम के लिए ही तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, पहला अटेम्प्ट आप दे चुके हैं, बहुत ही डिफिकल्ट एग्ज़ाम है, एग्जाम्पल ले लीजिए यूपीएससी का एग्ज़ाम है, एसएससी का एग्ज़ाम है, या फिर आपकी एज जो है it is above the regular age bracket, यानी कि आप 32, 34 एज में चले गए हैं और अभी तक आपकी शादी नहीं हो रही है। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बातें दिमाग में चलने लगती हैं। आप खुद ही को, जिसे कहते हैं ना, खुद ही को ब्लेम करना स्टार्ट कर लेते हैं। आपको ऐसा लगने लगता है कि शायद मुझ में वो बात ही नहीं है जिससे वजह से मैं इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाऊँ, या मेरी शादी कभी हो ही नहीं पाएगी, मेरी किस्मत में है ही नहीं। इस टाइप की थॉट्स आपके दिमाग में आ सकती हैं। इसे बोलते हैं नेगेटिव सेल्फ टॉक। क्या बोलते हैं? Negative self talk. आपको इस नेगेटिव सेल्फ टॉक को पहले ऑब्जर्व करना है, क्या ये मेरे अंदर आने लग गई है? First step.
ठीक है, सेकेंड स्टेप है, क्या ये नेगेटिव थॉट आने के बाद मैं बहुत ज़्यादा खुद को डिग्रेड तो नहीं करने लग गई हूँ या डिग्रेड तो नहीं करने लग गया हूँ, मुझे लगता है कि मुझसे होगा ही नहीं, मैंने कंक्लूजन निकाल लिया। पहले मैंने सोचा कि ये डिफ़िकल्ट है, अब मैं कंक्लूजन निकालने लगी हूँ कि सेकेंड अटेम्प्ट या थर्ड अटेम्प्ट देने में कोई फ़ायदा नहीं है, मुझसे तो होगा नहीं, I am looking for another options now. या फिर for example in love and relationships मेरी शादी नहीं हो रही है, मुझे कोई पार्टनर नहीं मिल रहा है, तो जो मुझे मिल रहा है मैं उसी के साथ सेटल हो जाऊं। जिसे कहते हैं ना, जो आपका सेकंड या थर्ड बेस्ट ऑप्शन है आप उसके साथ जाने के लिए अग्री कर जाते हो। ठीक है, ये दो साइंस हैं बहुत बहुत कॉमन, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी जो self esteem है वो अब इम्पैक्ट होने लग गई है। जैसे जैसे ये गिरती चली जाएगी वैसे वैसे आपका जो काम करने का जो जील है, आपका ऑप्टिमिज्म है, एनर्जी है, इंटरेस्ट है, ये सब भी गिरने लग जाएगा। क्या क्या मैंने बताया, नोटिस करना अगेन, इंटरेस्ट है, पॉजिटिविटी है, कॉन्फिडेंस है, जील है, ये सब चीज़ें गिरने लग जाएंगी। तो अभी आप इस सिचुएशन में क्या करोगे? अगर आप ये सारे पॉइंट्स टिक होते हैं, इसका मतलब self esteem को इम्प्रूव करने के लिए जो मैं आगे पॉइंट्स बताने वाली हूँ वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनना, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला पॉइंट, ठीक है, जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि आपको खुद को Positive Support देना है। जनरली हम क्या करते हैं, हम दूसरे लोगों से एक्सपेक्ट करते हैं, हमारे पेरेंट्स हमको बोलेंगे कि नहीं बेटा तुम कर सकते हो, इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, ठीक है, एक तो वो सपोर्ट हो गया, that is the right way, उसके बारे में भी हम बात करेंगे, बट फर्स्ट आपको खुद के अंदर से सपोर्ट लाना है, खुद को सपोर्ट करना है, Positive Support करना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अफर्मेशंस प्रैक्टिस करना। चाहो तो आप जो मेरा इंस्टाग्राम चैनल है उसका लिंक यहाँ कहीं ऊपर होगा, ठीक है, आप वहाँ पर जाके भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पे हम डेली अफर्मेशंस पोस्ट करते हैं, वो आपको हेल्प करेगा। एक टूल की तरह आप उस इंस्टाग्राम पेज को यूज़ कर सकते हैं। You will get positive affirmations every day. For example, आप एग्जाम अगर क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो you can practice saying I am good enough. उस एग्जाम को क्लियर करने के लिए you are saying this to yourself again and again, I am good enough. सुबह मॉर्निंग में मेडिटेशन करने के बाद if you practice this daily, देखना आपका जो self-confidence है, जो सबकॉन्शियस माइंड है, उसको आप प्रोग्राम कर लोगे, you can do this. अगर आप रिलेशनशिप में हो, ठीक है, और एक बहुत ही टफ फेज से निकल रहे हो, say this to yourself, I can do hard things, I deserve love. ये आप प्रैक्टिस करो, खुद को बोलो बार बार, I can go through this.
ये चीज़ें जो हैं अगर आप खुद को बताते हैं तो आपका सबकॉन्शियस माइंड जो है वो इस तरीके से बना है कि इन चीज़ों को इंटरनलाइज करेगा और आप खुद में चेंज देखेंगे। अब ये एकदम से नहीं दिखेगा, you will see this in, जिसे कहते हैं ना, you will take some time, कुछ 2-3 हफ्ते दीजिए इस प्रैक्टिस को, then you will start finding out. Okay, अब नेक्स्ट स्टेप, दूसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं ये है dedicate time for yourself. खुद के लिए टाइम निकालो। आप सारा दिन बिजी रहते हो, ठीक है, अपना काम करते हो, दूसरों के लिए काम करते हो, बातें सुनते हो, दूसरों के लिए एनालाइज करते हो, खुद के लिए भी एटलीस्ट 15-20 मिनट निकालो इन अ डे। एंड अगर आप चाहते हैं कि इसमें मैं आपकी हेल्प करूं, you can WhatsApp me, we can have daily, जिसे कहते हैं ना, एक chat session you can have with me, जहाँ पे I can listen to you, help you understand कि एक्चुअली आपके दिमाग में चल क्या रहा है, ठीक है। खुद को बिना जज करे जो भी चीज़ें दिमाग में आ रही हैं उनको सुनो, समझो क्या चल रहा है। आप जो है, आपको जज नहीं करना है खुद को। आपके मन में पुरानी पुरानी चीज़ें आएंगी, तब मैंने ये काम किया था, तब उससे मैंने ये बात बोली थी, मुझे रिस्पॉन्स में ये चीज़ें मिली, ठीक है। अभी आप शांति से बैठे हो और ये चीज़ें दिमाग में आ रही हैं, आप जज नहीं करो, let them come. आप खुद ही नोटिस करोगे कि जो बेफालतू की चीज़ें हैं जिनका कोई मतलब नहीं है, जो आपके बर्डन दे रही थी, धीरे धीरे करके खत्म होते चले जाएंगे, डीक्लटर होता चला जाएगा आपका दिमाग, ठीक है। क्योंकि जब आप सोचोगे ना इस चीज़ में एकदम शांति से डेडिकेट होके, तो आप इसके लिए बेटर डिसीजन ले पाओगे। बेस्ट है कि अगर आप ये एक्टिविटी मॉर्निंग टाइम में करें, क्योंकि तब हम सबसे फ्रेश होते हैं, you can make the best decision. खुद को प्रायोरिटी बनाओ और अपने लिए सबसे पहले सोचो, ठीक है। रिजल्ट क्या होगा मैंने आपको बताया ना, आपको क्लैरिटी मिलेगी। आप जो है, जो इमेजिनरी चीज़ें होती है ना, कई बार हम सोचते हैं उसने ऐसा कहा, उसके बाद ऐसा कह दिया होगा, बातों को जोड़ के we make some conclusions. तो कुछ जो चीज़ें नहीं भी हुई होती हैं, we start thinking about them. यहाँ पे क्या होगा, उनसे छुटकारा मिलेगा और आपके जो कॉम्प्लिकेटेड इमोशंस हैं, you will be able to work through them. Third point, जिसके बारे में हमने फर्स्ट पॉइंट में ही टच कर लिया, वो है कि आप खुद को सराउंड करो with supportive and authentic people. Supportive people जैसे आपकी फैमिली हो गई है, जैसे कि आपकी गर्लफ्रेंड है, आपकी वाइफ है, जो आपको सपोर्ट करती है। इन लोगों में से एट टाइम ज़रूरी नहीं है, कुछ केसेस में ऐसा होता है कि सपोर्ट नहीं मिल पाता है। फॉर एग्जांपल वाइफ इतनी सपोर्टिव नहीं है, या फिर पेरेंट्स आपको एक्सेसिबल नहीं है, दोस्त सपोर्टिव नहीं है। For that case again I will say I am here, you can chat with me. हमारा WhatsApp नंबर, ईमेल रहता है, you can share your thoughts with me.
ओके, इन लोगों के सपोर्ट से आपको क्या मिलेगा? You will get acceptance, you will get approval कि आप जहाँ जा रहे हैं वो सही रास्ता है। आपको ये आगे और एम्बिशियस स्टेप लेने के लिए पावर मिलेगी। ठीक है, एक्सेप्टेंस और अप्रूवल की पावर बहुत स्ट्रांग होती है my dear viewers. इस सपोर्ट सिस्टम से आपको वो मच नीडेड क्वेश्चन मिलेगा, क्योंकि जब आप चैलेंजिंग चीज़ की तरफ जाते हो, आप ऊपर उठते हो, there is some hit, अभी आपने क्रॉस नहीं किया है वो बॉर्डर, पार नहीं गए हो, वहाँ पे कुछ हिट होता है, then you again fall back, आपको वापस उठना है, अगेन ऊपर जाना है, फिर से कुछ चैलेंज आएगा, then you will again come down. ऐसा ही चलता रहेगा जब तक आप उस बैरियर को तोड़ ना लो, यानी कि जब तक उस एग्जाम को क्लियर ना कर लो, जब तक आप उस रिलेशनशिप को ना पालो, जब तक आपका ये जो माइलस्टोन है ऑफ गेटिंग मैरिड पूरा ना हो जाए। बार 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 you have to keep pushing it, keep pushing it. और जहाँ पे वो आपका क्वेश्चन है वो है आपके लव्ड वंस का एक्सेप्टेंस एंड वो अप्रूवल। दो ये थोड़ा सा डेंजरस भी हो सकता है, मैं पहले ही बता दूं, do not depend too much on it. जो आपको स्टेप 1 बनाया मैंने कि आप खुद के लिए <clears throat> Positive support बने, that is the most important, जिसके ऊपर आपको ज़्यादातर रिलाई करना चाहिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एट टाइम्स अवेलेबल नहीं होता है, तो फर्स्ट स्टेप कि खुद को ही आप Positive Support दें, you have to do that. Fourth step, ठीक है, अब क्या है ना कि ऐसा तो है नहीं कि आप एकदम ही ब्लंडर हैं, एकदम ही 0% है, एकदम ही डेड है, ऐसा नहीं है। I believe in you, होगी बात कुछ तो, तभी तो इतना डिफिकल्ट गोल बनाया है लाइफ में, तभी तो आप इतने चूजी हैं, आप में वो वैल्यू है, राइट। अभी क्या करेंगे, जो छोटी छोटी आपकी अकम्प्लिशमेंट्स है उसको हम सेलिब्रेट करना स्टार्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कि अगर एग्जाम का ही मैं एग्जाम्पल मतलब ले लूँ, एग्जाम देने का, हम पूरी वीडियो में दो एग्जाम्पल से चल रहे हैं, तो मान लीजिए एग्जाम दे रहे हैं, यूपीएससी का ही एग्जाम दे रहे हैं, अब उस एग्जाम में भी बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, प्री होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है। हो सकता है आपने प्री क्लियर कर लिया हो, that is very good, that is very good, give yourself a treat, है ना। ये मत सोचिए कि ये तो कुछ भी नहीं है, give yourself a treat, buy yourself something good to eat, कुछ अच्छा खरीदो खाने के लिए। खाने पीने का शौक तो सभी को होता है, खाने पीने का शौक नहीं है तो कपड़ों का, घूमने का। Give yourself a treat, give yourself that cheat day जिसमें आप बहुत एंजॉय करें, खुद की विश को पूरा करो। इससे आपको पता चलेगा, सबकॉन्शियसली भी आपको आइडिया होगा कि you are on the right track, positive support मिलेगा। ओके, नेक्स्ट है कंफर्ट जोन से मूव ऑन करते भी ना, जैसे सिर्फ एक अचीवमेंट ही, जिसे कहते हैं कुछ फॉर्म ऑफ सक्सेस ही विन नहीं है, स्मॉल विन। फॉर एग्जाम्पल कि आप पहले अप्रोच नहीं करते थे लोगों को फॉर रिलेशनशिप, आपके मन में डर था, now you have started to approach people, that is a small win. You have started to move out of your comfort zone, ये भी एक विन है। नेक्स्ट है letting go of the past. पहले जो बुरा हो गया, नेगेटिव थॉट है, उसको कंप्लीटली दिमाग से निकाल के आगे मूव करना is again a win. Letting go is a win, ठीक है। फिर नई चीज़ें ट्राई करना, हो सकता है कि जिस तरीके से पहले आपने रिलेशनशिप्स को अप्रोच किया हो या जिस तरीके से आपने अपने करियर को अपने ऑफिस में आपने पहले अप्रोच किया हो, वो नहीं चल रहा है, वो आपने एक नया रास्ता अपनाया है, which is a little difficult. आपने पहला ऐसा नहीं किया है, that is again a small win, celebrate that. Okay, and last point, fifth point जो मैं आपको बताने वाली हूँ, थोड़ा कॉमन है बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सोशल मीडिया को मिनिमाइज करो, डिटॉक्सिफाई करो खुद को फ्रॉम सोशल मीडिया यूसेज। अब सोशल मीडिया में क्या होता है ना, कंपैरिजन मोड चलता है। आप कितना भी, जिसे कहते हैं ना, अचीव कर लो, कितना भी खुश हो जाओ, कंपैरिजन चलता है कि मेरे पास तो ये है, उसके पास ये है। लाइक्स, दूसरे लोगों के लाइक्स, दूसरे लोगों के आपको कमेंट्स चाहिए होते हैं, दूसरे लोगों का अप्रूवल चाहिए होता है। That is a very toxic pattern. कभी कभी के लिए ये ठीक है, but when this becomes a regular habit, आप रोज रोज कर रही हो, spending rose time on social media, I will say minimize that, ठीक है। And remember, social media is not real life, वो जिंदगी नहीं है। जिंदगी is out of your phone, out of your computers, ठीक है, your real social life. तो ये है मेरी तरफ से आपको 5 टिप्स, आप कैसे खुद के ऊपर वर्क कर सकते हैं। जब ये चीज़ें इम्प्रूव होंगी तो आप नोटिस करेंगे कि आपके रिलेशंस, आपका करियर, आप वो जो एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं उसमें एक पॉजिटिव थ्रस्ट आपको मिल रहा है and you can manage things much more. Anxiety decrease होगी, डर डिक्रीज होगा, स्ट्रेस डिक्रीज होगा। All of this will be your result, all of this will be your fruit. ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर करी, these are based on scientific studies. अगर आप जानना चाहते हैं और इनके बारे में या पर्सनल Coaching चाहते हैं मुझसे, you can again connect with me. I am always available to hear all of your concerns. ठीक है, thank you. I hope you liked it. Do subscribe to channel, like the video and comment section में बताइए अगर आप ऐसी वीडियोस और देखना चाहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय।